जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस नए वीडियो में। दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले मैंने एक AOC रिक्रूटमेंट के बारे में वीडियो डाला था और जिसमें बताया था कि ये वैकेंसी जल्दी ही निकलने वाली है। तो फाइनली जो AOC रिक्रूटमेंट का जो डिटेल नोटिफिकेशन है आ चुका है और वैकेंसी निकल चुकी है। जो भी टेंथ पास, ट्वेल्थ पास और ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं, सभी के लिए अलग अलग पोस्टों में रिजर्वेशन अवेलेबल है। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि टोटल कितनी वैकेंसी है, क्या उसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगी, एज रिलैक्सेशन किस प्रकार से होगा और किस प्रकार से इसका एग्जाम होगा। दोस्तों, सैनिकों से जुड़ी सारी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएँ और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएँ ताकि सारी लेटेस्ट जानकारी आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो आज से यानी कि 2 दिसंबर 2024 से स्टार्ट हो चुके हैं और फॉर्म्स को जो फिलअप करने की लास्ट डेट है वो 22 दिसंबर 2024 है। दोस्तों, बात कर लेते हैं वैकेंसी की। मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, तो यहाँ पर काफ़ी कैटेगरीज के अंदर वैकेंसी निकली है, लेकिन हम बात करेंगे सिर्फ उन वैकेंसीज़ की जिनमें कि एक्स सर्विसमैन का रिजर्वेशन है। तो यहाँ पर मटेरियल असिस्टेंट यानी एमए की एक वैकेंसी है, जेओ यानी कि जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की दो वैकेंसी है, टेली ऑपरेटर ग्रेड टू की एक वैकेंसी है, फायरमैन की चौबीस वैकेंसी है, MTS की एक वैकेंसी और ट्रेड्समैन मेट की थर्टी एट वैकेंसी है। तो ये सारी वैकेंसी हैं, टोटल छः पोस्ट हैं जिनमें कि एक्स सर्विसमैन के लिए वैकेंसी अवेलेबल है। दोस्तों, बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो केवल उन्हीं पोस्टों की एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखेंगे जिनमें कि एक्स सर्विसमैन का रिजर्वेशन है। सबसे पहले मटेरियल असिस्टेंट, इसकी जो एज है वो अठारह से लेकर के सत्ताईस वर्ष चाहिए नॉर्मल कैंडिडेट के लिए। एक्स सर्विसमैन को इसमें छूट है जो कि हम आगे देखेंगे कितनी छूट है। और इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन चाहिए वो ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के लिए सिविल कैंडिडेट के लिए जो एज अठारह से लेकर के पच्चीस साल है और इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो ट्वेल्थ पास होना चाहिए। साथ ही ये ऑफिस असिस्टेंट पोस्ट है यानी कि क्लरिकल पोस्ट है, तो इसमें आपको जो टाइपिंग स्पीड है वो भी चाहिए थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट की। दोस्तों, इसके बाद टेली ऑपरेटर ग्रेड टू ये वैकेंसी है, इसमें भी जो सिविल कैंडिडेट के लिए एज है अठारह से लेकर के पच्चीस साल चाहिए, इसमें भी ट्वेल्थ पास होना चाहिए और आपको एक पीबीएक्स जो बोर्ड है उसकी हैंडलिंग आनी चाहिए। हालांकि इसमें किसी प्रकार का कोई सर्टिफिकेट नहीं मांगा है कि आपको कोई सर्टिफिकेट चाहिए, बट इसमें ये मांगा गया है कि आपकी जो हैंडलिंग है वो आनी चाहिए। हो सकता है कि आपको आगे वो उसमें एग्जाम के टाइम वो सब करके दिखा देखना पड़े। दोस्तों, इसके बाद जो फायरमैन की वैकेंसी है बिल्कुल सिंपल इसमें क्वालिफिकेशन है, केवल टेंथ पास चाहिए और जो सिविल कैंडिडेट के लिए एज है वो अठारह से लेकर के पच्चीस वर्ष इसमें रखी गई है। MTS की बात करें यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ, इसमें जो एज है अठारह से लेकर के पच्चीस वर्ष रखी गई है और इसमें भी सिर्फ टेंथ पास चाहिए और इसके अलावा कोई इसमें अलग से क्वालिफिकेशन नहीं मांगी गई है। दोस्तों, बात करें ट्रेड्समैन मेट की, तो यहाँ पर जो सिविल कैंडिडेट के लिए एज अठारह से लेकर के पच्चीस वर्ष रखी गई है और इसमें भी सिर्फ टेंथ मांगा गया है और इसके अलावा किसी प्रकार की एजुकेशन इसमें नहीं चाहिए।
दोस्तों, अभी बात कर लेते हैं एज रिलैक्सेशन की। तो आपने ऊपर जितनी भी पोस्टें देखी, उनमें जो मैक्सिमम एज थी, चाहे वो 25 वर्ष हो, चाहे वो 27 वर्ष हो तो उसमें एक्सर्विसमैन को क्या करना है कि एक्सर्विसमैन को अपनी जो प्रेजेंट एज है, उसमें उसे अपनी सेना की जो सर्विस है, उसको माइनस करना है और उसके बाद उसको तीन साल और माइनस करना है। और उसके बाद उसको देखना है कि उसकी जो एज है, वो जिन पोस्टों में सत्ताईस वर्ष मांगी गई है तो सत्ताईस से कम होनी चाहिए और जिन पोस्ट में पच्चीस वर्ष मांगी गई है तो पच्चीस वर्ष से कम होनी चाहिए। तो ये सारी कैलकुलेशन आप एक्सर्विसमैन करके देख सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जो भी लोग ग्रेजु ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट जिनके पास है, जिन्होंने कि पंद्रह साल सेना में नौकरी करने के बाद जो सर्टिफिकेट मिलता है, अगर आपके पास वो सर्टिफिकेट है तो उस बेस के ऊपर भी आप जो हायर पोस्ट हैं, जो ट्वेल्थ लेवल की वैकेंसी है, ग्रेजुएशन लेवल की वैकेंसी, ग्रुप सी की जितनी भी वैकेंसी है, वो आप इसमें देख सकते हैं। अब दोस्तों, अभी देख लेते हैं कि इन सभी जो पोस्ट हैं, इनका जो सिलेक्शन है वो किस प्रकार से होगा। दोस्तों, सबसे पहले मटेरियल असिस्टेंट जो कि ग्रेजुएशन लेवल की पोस्ट है तो इसमें सिर्फ एक रिटन एग्जाम होगा और उसी के बेस के ऊपर आपका सिलेक्शन होगा। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का पहले आपका टाइपिंग प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, जो कि मैंने बताया क्लरिकल पोस्ट है, 35 वर्ड पर मिनट की आपको स्पीड चाहिए इंग्लिश में और 30 वर्ड पर मिनट की आपको स्पीड चाहिए हिंदी में। दोनों में से कोई भी एक आप चूज़ कर सकते हैं। तो वो आपका स्टेज वन क्वालिफाइंग होगा और उसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा। इसके बाद टेली ऑपरेटर ग्रेड टू का सिर्फ रिटन एग्जाम होगा, उसी के बेस के ऊपर इनका सिलेक्शन होगा। दोस्तों, अभी बात करते हैं फायरमैन की, तो इसमें क्योंकि फिजिकल भी है और इसमें रिटर्न भी है, तो पहले जो फिजिकल टेस्ट होगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो फिजिकल में जो आपकी हाइट है 165 सेंटीमीटर मांगी गई है, चेस्ट है वो अनएक्सपेंडेड 81.5 और एक्सपेंशन के साथ 85 सेंटीमीटर मांगी गई है, और वेट जो मिनिमम वेट है वो आपका कम से कम 50 किलो होना चाहिए। दोस्तों, इसके बाद जो इसका फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट होगा उसमें आपकी एक माइल की यानी कि 1.6 किलोमीटर की रन होगी, और उसमें जो एक्सर्विसमैन के लिए जो टाइमिंग है वो हम देख लेते हैं। नॉर्मल कैंडिडेट के लिए जो टाइमिंग है वो यहाँ पर छः मिनट है, और एक्स सर्विसमैन के लिए अगर वो 40 साल से कम है तो उनके लिए उनको टाइम मिलेगा सात मिनट और ग्यारह सेकंड। 40 से 45 साल की एज ग्रुप के जो एक्स सर्विसमैन है उनको टाइम मिलेगा सात मिनट अड़तालीस सेकंड, और 45 एंड अबाउ जो एक्स सर्विसमैन है उनको टाइम मिलेगा नौ मिनट बाईस सेकेंड। तो ये दौड़ आपको 1.6 किलोमीटर की दौड़ पूरी करनी है इस प्रिस्क्राइब टाइम के अंदर। इसके बाद इसमें तीन चीज़ें और करनी है। सबसे पहले तो आपको एक तिरसठ साढ़े तिरसठ किलो के बाहर के व्यक्ति को 183 मीटर तक आपको ले जाना पड़ेगा 96 सेकंड में। उसके बाद में 2.7 मीटर का लॉन्ग जंप है और आपको 3 मीटर वर्टिकल रोप चढ़ना पड़ेगा। दोस्तों, ये सारी फिजिकल एक्टिविटी इसलिए क्योंकि जो भी फायरमैन का काम होता है वो जब आग लग जाती है तो उस टाइम के ऊपर उसका जो फिजिकल फिटनेस होना चाहिए ताकि वो जहाँ पर आग लगी है वहाँ से लोगों को रेस्क्यू कर सके और चीज़ों को कंट्रोल में कर सके।
दोस्तों MTS के लिए भी सिर्फ रिटन एग्जाम होगा, उसी के बेस के ऊपर आपका सिलेक्शन होगा। इसके बाद ट्रेड ट्रेड्समैन मेट की जो वैकेंसी है, इसमें भी फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट होगा। डेढ़ किलोमीटर की रन है छः मिनट के लिए नॉर्मल कैंडिडेट के लिए। एक्सर्विसमैन के लिए वही डेढ़ किलोमीटर की रन अगर वो फोर्टी से बिलो है तो उसके लिए सात मिनट ग्यारह सेकंड मिलेंगे और उनको वेट उठाना होगा पचास किलो, जो कि 200 मीटर तक ले जाना होगा दो मिनट के अंदर। उसके बाद अगर 40 टू 45 जो ईयर्स के एक्सर्विसमैन है, उनको डेढ़ किलोमीटर का रन पूरा करना होगा सात मिनट अड़तालीस सेकंड में और उनको 50 किलो का भार उठाना होगा 200 मीटर के डिस्टेंस तक और उसके लिए उनको समय मिलेगा दो मिनट दस सेकंड। और जो 45 ईयर एंड अबाव के एक्सर्विसमैन है, उनको डेढ़ किलोमीटर का रन पूरा करना होगा नौ मिनट बाईस सेकंड में और उनको 50 किलो का भार उठाना होगा 200 मीटर तक और उसके लिए उनको समय मिलेगा दो मिनट चालीस सेकंड का। तो ये सारी जो फिजिकल है, ये आपको ट्रेड्समैन मेट के एग्जाम में करना पड़ेगा। दोस्तों भी बात कर लेते हैं एग्जाम की। तो जिन पोस्टों के लिए सिर्फ एग्जाम है, उसमें एग्ज़ाम सभी का जो सब्जेक्ट्स हैं वो सेम ही रहेंगे। बस फ़र्क ये आएगा कि जो टेंथ लेवल का जो पेपर होगा वो ईजी होगा, ट्वेल्थ लेवल का उससे थोड़ा हार्ड होगा और ग्रेजुएशन लेवल का जो पेपर होगा वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा। तो उसी के बेस पे बाकी आपके जो सब्जेक्ट हैं, जो आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन है, मार्क्स हैं, टाइमिंग है, वो सारा सेम रहेगा, सारे रूल सेम रहेंगे। तो अभी बात कर लेते हैं जो एग्जाम हो किस प्रकार से होगा। तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के इसमें पचास क्वेश्चन होंगे पचास मार्क्स के, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के पच्चीस क्वेश्चन होंगे पच्चीस मार्क्स के, जनरल इंग्लिश आपका पच्चीस क्वेश्चन होंगे पच्चीस मार्क्स के और जनरल अवेयरनेस के पचास क्वेश्चन होंगे पचास मार्क्स के। तो इस प्रकार से टोटल आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे जो कि डेढ़ सौ मार्क्स के होंगे और टोटल इसके लिए आपको समय मिलेगा दो घंटे का। दोस्तों इसमें जो सारे क्वेश्चन होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे, हर जो क्वेश्चन के चार या पाँच विकल्प होंगे उनमें से आपको एक चूज़ करना होगा। दोस्तों इंग्लिश को छोड़कर आप बाकी के जितने भी सब्जेक्ट हैं हिंदी या इंग्लिश दोनों में से किसी भी भाषा में अटैम्प्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये जो एग्जाम होगा आपका ये ओ एम आर बेस्ड होगा, ओ एम आर की सीट दी जाएगी और उस पर आपको आपके आंसर हैं वो फिल करने हैं और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है point two five marks marks की। तो ये एग्जाम देते समय आपको ध्यान रखना है। दोस्तों बात करें पोस्टिंग की तो एरिया ऑफ पोस्टिंग जैसे इसमें बताया गया नोटिफिकेशन में कि इसके अलग अलग जोन है, पूरे इंडिया में कहीं भी आपकी पोस्टिंग आ सकती है और पूरे पूरे चांस है कि आपके घर के पास भी आपकी पोस्टिंग या आपको होम स्टेट में भी आपकी पोस्टिंग मिल सकती है। दोस्तों जो इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर इसका जो ऑनलाइन जो लिंक है वो स्टार्ट हो चुका है और आज की डेट से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है वो A O C dot G O V dot in के ऊपर जाके आप इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो दोस्तों ये थी सारी जानकारी। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और बने रहें मेरे साथ इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। वीडियो बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।